अगर आप फिर से बच्वन की नानी या दादी की यादे जीना चाहते हो तो इस एक्सप्रेंशन को पूरे अंद तक ज़रूर देखे आज की मुवी दवे होम ही 2002 की मुवी इसी सब्जेक्ट पर है IMDB में इसकी रेटिंग 7.8 है और सब लोगों ने इस एक्सप्रेंश को जीया है तो चली ही शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें मदर और सन एक बस में दिखते है यह गाव जा रहे होती है यह जो गाव होता है यह सन की नानी का गाव होता है संगू फिर अपनी मदर से पूछता है क्या वो डेफ है? क्या वो सुन नहीं पाती? क्या वो स्केरी है? बहुत सारे क्वेस्टन उससे पूछ रहा होता है उसकी मदर उसके सवालों का कुछ भी जवाब नहीं देती इस बस में हम जब देखते हैं तब सब गाव के लोग होते है बस में इन्होंने एनिमाज भी लाए होते है संगू को ये बहुत लिए अनकमवर्टिबल मैसूस होता है संगू और उसकी मदर एक सीटी में रहते है अब वो गाव आ जाते है संगू अपनी नानी के पास फर्स्ट बार आ रहा होता है नेकसिन में हमें रैरिकली संगू की मदर उसकी नानी से बात करते हैं वो से कही थी कि अब मैं सीटी में रह रहु हूँ पर मेरे पास जॉब भी नहीं है वो अब संगू का खैल नहीं रख सकती है तो थोड़े दिनों के लिए जब तक वो जौब धून ले तब तक वो नानी के यहाँ संगू को छोड़ कर जाने वाली होती है संगू की मदर थी वो बहुत ही चोटी थी तब से उसकी मदर को छोड़ कर चली गई थी एक आदमे से उसे प्यार हो गया था और उसे उसने शादी कर ली थी फिर संगो की नानी पुछती है कि वो कहा गया मदर बोलती है कि मेरा उससे बहुत पहले डिवास हो चुका था अब थोड़े दिनों के लिए संगो यही रहने वाला है तो इसके लिए कैन फोर्ट्स प्रेट्सल्स वेकरा यह सब फास्पूर्ड उसे लिए छोड़ कर जाती है नानी बहुत ही बुड़ी है तो उसकी नरिश्मेंट के लिए भी उसने क्रीम स्वेकरा लाई हुए होती है नानी संगो के हेड पर हाथ रखने कोशिश करती है पर संगो उसे जटक देता है वो कहता है कि यह बहुत ही डटी है मदर उसे बहुत ही राटती है संगो की मदर फिर उसे कहकर जाती है कि नानी को जादो तकलिफ मत देना संगो बहुत ही अच्छा लड़का है इसा अपने मदर को कहे कर वहाँ से फिर चली जाती है जब संगो और नानी दोनों उसके मदर को छोड़ने के लिए आते है तब नानी उसे बात करना चाती है नानी अपने बेट पर हाथ फेरा दिये पर यह जो जेस्चर है यह अभी तक संगो को पता नहीं कि यह क्या है तो उसे वो पागल है, रिटार्ड है इसा बुलाता है रात में नानी संगो के लिए बहुत सारा खाना बनाती है पर यह कुछ भी नहीं खाता जो कैन फूड उसके मदर ने उसे दिये थे, यह भी वो खाता रहता है नानी के घर पर जो टीवी होता है, वो भी ओन नहीं होता संगो ने कुछ खाया नहीं होता, तो उसके लिए वो थोड़ी से स्वीट्स लाती है पर यह भी वो ठुकरा देता है अपना फिर गेमिंग कंसोल निकालता है, उसके गेम खेलने लग जाता है जब रात होती है तो उसे पौटी आती है रात में उसे कुछ डर ना लगे, इसलिए नानी वही बैठती है संगो रात में अपनी मदर चली गई है, इसलिए बहुत रोता है निकस दिन सुबा हमें नानी पानी भरी यह दिखता है यह बहुत ही बुड़ी होती है, और एक कंदे पर वो पानी लेकर जा रही होती है वह फिर एक नेबर का छोटा सा बच जाता है वो नानी के लिए उसने बहुत सारे सेब लायो होती है वो संगू के बारे में पुछता है संगू के पास जाकर वो बेट जाता है उसे कहता है कि अगर तुम्हें मुझ में खेलना होगा तुम मुझ में खेल सकते हो संगू एक टॉय के साथ खेल रहा होता है उसे हाथ लगाने की कोशिश करता है संगु उसे toy को हाथ नहीं लगाने देता इस neighbor के लड़के के पास एक dog भी होता है संगु उसके भी लाद मार देता है संगु अकेला ही दिन बर skating shoes के साथ खेलता रहता है नानी का चुरूटिन होता है साफ सवे करना, सब काम करना ये वो खतम कर लेती है संगु जब सोता है ता संगु के जो toys होते है उससे वो खेलने लग जाती है रात में नानी निडल से कुछ teach करना चाती है इसलिए निडल में जो धाका होता है वो वो अंदर नहीं डाल सकती उसके जो vision होती है वो बहुत ही कम होती है नानी जो है ये बात भी नहीं कर सकती ये बहुत ही बुड़ी हो चुकी है तो उसे बहुत सारे problems है संगु अपना game खेल रहा होता है और वो उसे थोड़ा सा help कर देता है उसे फिर एक cockroach देखता है और वो बहुत ही डर जाता है नानी फिर इस cockroach को उठा लेती है संगु इस cockroach के लिए मारने के लिए बोलता है पर नानी का दिल साफ होता है वो कभी भी किसे को मार नहीं सकती है इसलिए उसे बाहर छोड़ देती है संगु जीस gaming console पर game खेल रहा था उसकी पैटरी सब खतम हो जाती है नेक्स दिन फिर अपनी नानी को बहुत ही परिशान करता है वो जहाँ भी जाती है उसके पीछे हो जाता है उससे पैसे वो मांग रहा होता है पर नानी के पास कुछ भी पैसे नहीं होते है पूरा घर वो चानता है पैसे उससे कही भी नहीं मिलते है इसे अब नानी पर बहुत गुसा आता है नानी के जो शूज होते है वो लेता है और वो फर्नेस में डाल देता है एक व्यूटिफुल पॉट ुत है उसे रश्ता दिखाता है की कैसे उसे गाव में जाना समुंगा में गोम लिए आभिब्सक्राश कोके है जिस ओल्ड मैन ने उसे रश्ता दिखाया था वह उससे फिर से दिखता है और हे ओल अपने नानी की हाल लेकर जाता है इस गाव में हर आदमी हर दूसरे आदमी को जानता है इसलिए वो एक दूसरे के help करते है संगु जब स्वया होता है तो नानी उसके पास आती है उसके सर पर हात रखती है संगू उठ जाते है और उसे पूछता है कि तुम्हें क्या चाहिए नानी उसके खानी के लिए पूछती है पर संगू कहता है कि तुम नहीं खाना ला सकती उसे पीजा, हैंगबर्गर, कंटकी चिकन चाहिए नानी को कुछ भी समझ मने आता संगू के पास यह जो सब मेनू है इसका इमेज होता है यह इमेज फिर वो नानी को दिखाता है नानी इसमें से चिकन पहचान लेती है वो हाद से जेश्चर करती है और क्या तुमें हैन खानी है, यह उससे पूछती है संगू भी अब खोश हो जाता है आज उसे चिकन मिलने वाला है नानी फार्मिंग करती है उसके पास जो भी पंकिंग वेगरा होते है वो सब पैक करती है और गाव में चले जाती है वहाँ से मुर्गी लेकर आती है इसे बना दी ही कुप करती है और संगु के पास लेकर आती है संगु जब इसे देखता है प्रॉपर हेले क्लिप नहीं है तो उसने जो चुराई थी वो फिर से वही लगा देता है नानी को खाना चाहिए तो इसलिए पचा खुचा जो चीकन होता है वो रेडी करता है संगो माउंडन मर घुमता है वहाँ उसे एक लड़की देखती है यह इसी की एज़ की होती है वो घर-गर खेल रही होती है वो उसके पास जाता है बात करना चाहिए इसके जो टॉइस होती है इस पर इसका पेर आ जाता है यह लड़की उस पर बहुत चिट तुमसे कोई शादी भी नहीं कर सकता संगो उसे, पूछता है क्या तुम गंडे की जिकन बना सकती हो वो कहिती कि नहीं, पर मैं खा सकती हो मुवी के फिर्स में, जो नेवर का लड़का में दिखाय कैया था, वो इस लड़की का फ्रेंड है संगो उससे पुछता है क्या तुम्हारा वो boyfriend है यह लटकी उसे कुछ भी नहीं बोलती है हील पर यह Never का लटका जोता है यह आगे भागता है और उसके पीछे एक गाय आ जाती है यह भागते भागते हील के ऊपर आ जाता है और गाई से अपना पीचा छुड़ा लेता है नेक्स दिना में दिखता है कि नानी और संगू ये दोनों सिटी में जाने वाले होते है नानी जो फार्मिंग करती है वहाँ से वो पंपिंग निकालती है और ये पंपिंग वो सेल आज करने वाली होती है नानी के साथ और भी कुछ औरते फिर वहां आजाती है और ये सब अब सीटी में आजाते हैं एक बाजार में वहाते हैं संगो फिर से उस लड़के को इस बाजार में देखता है नानी को उसकी help चाहिए होती है उसे help नहीं करता नानी को खुदी पमकीन स्वगरा उठा कर लेकर जाने पड़ते है थोड़ी तेर बात संगु देखता है कि जो पमकीन नानी सेल कर रही थी वो बीक नी रहे है इसे बहुत ही बुरा लगता है पर फिर भी हमें नेक सीन में वो एक शूस के शॉप में दिखता है एक शूस वो पहन रहता है और उसे एक पसंद भी आते है नानी फिर संगु को एक रेस्टोरन में लेकर आती है उसे जो अच्छा रगता है वो खाना उसे खिलाती है जो सब नानी के पास पैसे होते है यह बहुत सारे पैसे इस रेस्टोरन में चले जाते है संगु को बहुत ही बुरा लगता है उसे एक बैटरिस के शॉप भी दिखती है पर अपनी नानी को और उससे तंग नहीं करना होता इसलिए इस बार वो बैटरिस की जीत नहीं करता नानी फिर संगु को बस वर बिठाती है बस ड्राइवर नाने को कहता है कि तुम्हारी जो फ्रेंड है उसने तुम्हें मिलने को बुलाया है नानी संगु को पूछती है क्या तुम्हें कुछ खाना है संगु कहता है कि मुझे चौको पाचाई है नानी फिर अपने फ्रेंड से मिलने जाती है कि जो फ्रेंड होती है उसकी ग्रोसिरी शॉप होती है नानी की फ्रेंड और नानी बात ही करने लग जाते है नानी अपने फ्रेंड से उसके पेरों के बारे में पुछती है नानी के फ्रेंड के पेर सही से ने होते उसकी नीज में बहुत ही पेन होता है नानी की फ्रेंड को संगो के बारे में बता होता है उसे कहती है कि मुझे मिलवाने के लिए तुम्हें उसे लाना चाहिए था नानी उसे चोकोपाई पुछती है नानी की फ्रेंड उसे बहुत सारे चोकोपाई दे देती है उसे पैसे नहीं ले रहे होती तो नानी अपना पमकिन उसे दे देती है संगु के साथ जो लड़की थी वो भी बैट जाती है नानी जब बस में चड़ती है तो संगु उसे कहता है कि तुम अगली बस में आना मैं आज उस लड़की के साथ बैटना जाता हूँ नानी से वो चोकोबाई ले लेता है और नानी को अखेला छोड़ कर ही हो जाने वाला होता है नानी के पास जो भी बच्चे वे पमकिन होती है वो संगू को देना जाती है पर संगू उसे पिक अप नहीं करता संगू पिर गाव आ जाता है वो बहुत अपने नानी का वेट करता है और बहुत ही टाइम हो जाता है तब तोको उसके पास ने आती वो वरिड हो जाता है और भी समय गुजर जाता है और फिर नानी की गाड़ी उसे दिखती है अब उसे बुरा लग जाता है नानी के पास जो बैग होती है वो उठा लेता है नेक्स दिन जो लड़की थी वो नेवर के लड़के से बात करती है यह संगू को बहुत ही जेलस फिल होता है यह नेवर का लड़का हिल से उपर जा रहाता है संगों चिलना ने लग जाता है कि तुम्हारे पीछे काउ है ये लड़का भागते भागते उपर जाता है इसे लगता है कि सच्च में उसके पीछे काउ है पर सही में काउ उसके पीछे भी लग जाती है संगों का लगा था कि उसका मज़ा गोड़ाएगा पर यह success नहीं हो पाता इस सब attend में संगु का जो toy होता है यही उसके पेर के नीचे आ जाता है और तूट जाता है जब रात होती है तो संगु को potty आती है वो डरता है तो अपने नानी को बुलाता है अपने पास उसे बेटने के लिए बोलता है नेक्स दिन फिर से नेबर का लड़का हिट से उपर जड़ रहाता है तो संगु फिर से चिलाता है यह तुमारे पीछे काउ है यह लड़का फिर भागता है और भाग कर गिर जाता है संगु के पास फिरो आता है और उसे कनफरंट करना चाता है संगु कुछ भी नहीं बोलता नानी ने अपने चाथी पर हाथ रगा था और गोल-कोल घुमाया था यह जेस्चर संगु को समझ में नहीं आया था यही जेस्चर वो उस लड़के को करता है और वहाँ से भाग जाता है जो लड़की थी यह संगु से खेलना चाहती थी पर वो उसके साथ आज खेल नहीं पाया जब रात होती है तो संगु को बहुत ही अच्छा लगता है कि उस लड़की के साथ अब वो खेल सकता है संगु फिर बहुत ही अच्छे से रेडी होता है उसके जो बाल होते हैं यह जादा बढ़ चुके होते हैं नानी को यह सब वो बोलता है नानी कैची लेती है और एक कापने लग जाती है संगु उसे बोलता है कि जरा छोड़े छोटे कापना नानी उसका अलगी हेरिकट कर देती है संगु जब उसका haircut दिखता है तो उसे लगता है कि वो बहुत ही गटिया लग रहा है वो नानी पर चिर जाता है, रोते रोते वहाँ से अंदर जाला जाता है रात में नानी उसको pack कर रही होती है, वो संगु को देती है पर संगु एक सेब नहीं करता संगु को उस लड़की से मिलना ही होता है, वो एक cloth हो लेता है और अपने सर पर रख देता है उसके hairs अगर उस लड़की को नहीं दिखेगे तो यह weird नहीं लगेगा जिस cloth को वो try कर रहा था, इसी cloth को लेकर नानी किसे से मिलने जारी होती है नानी का एक old friend होता है, जिससे वो मिलने जाते है अपने friend से वो कैसा है यह सब नानी बुछती है वो old friend कहता है, कि मैं बहुत ही बुढ़ा हो चुका हूँ मैं अब सब पर बोज बन चुका हूँ संगु की मदर ने नानी के लिए जो nourishments लाहे थे, वो सब इस old friend को दे देती है वो कहता है कि इसकी जरूरत तो तुमें है नानी कहती है कि बहुत साल तक जीने वाली हो, मुझे इसकी कुछ भी जरूरत नहीं है यह सब वो gestures में कहती है दूसरे दिन संगु अपने friend से मिलने जा रहा होता है उसके लिए वो teddy bear भी लेकर जा रहा होता है उसके पास एक kart होता है, जिसको ओड़कर वो लेकर जा रहा होता है जब heel आती है, तो उसे लगता है इसको बेट कर उसे नीचे जाना चाहिए वो इस पर बेट जाता है, पर उसका accident हो जाता है उसे बहुत ही लग जाता है, धिल पर ही काउ उसके पीछे लग जाती है अब ये ज़्यादा फासली दोड़ भी नहीं सकता और गिर जाता है जब इन पर जूग जाता है, जो नेबर का लड़का था, वो ये सब देख लेता है उसे बचाने के लिए वो आ जाता है संगो कहता है कि मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया था, इसके लिए मैं तुम्हारी माफिय मांगता हो यह लटका कहता है, यह फिर तुम्हें दो बार माफ़ी माँगने पड़ेगी संगू रोते रोते जब घर आ रहा होता है, तो अपना gaming console देखता है जो नानी ने पैक किया था, इस gaming console के नीचे नानी ने पैसे रखे है वो जब घर आता है, तो नानी उसके पास आती है नानी उसे बहुत ही अच्छे लगनी लगी है नानी को फिर कुछ लिखना सिखाता है उसे कहता है कि तुम बोल नहीं सकती और फोन भी यूज नहीं कर सकती तुम मुझे बिमार होगी तुम मुझे लेटर लिख देना मैं फिर से यहां आ जाओंगा और अगर तुम कुछ भी तो एक ब्लाइंग लेटर मुझे सेंड कर देना मैं समझ जाओंगा इनी के लिए नीडल में धागे बानना यह बहुत डिफिकल्ट टास्क होता है संगो उसके लिए बहुत सारे धागे बहुत सारे नेडल GOLE में गुम देता है जिससे नानी को कोई प्रॉलम नहाए नेज तुम्हें ज़रा warm-cots पहनने हैं अपने आपका ख्याल रखने के लिए उसे बोलती है जब बस आती है तो मदर संगु से कहती है तुम्हें नानी से कुछ बोलना नहीं है संगु कुछ भी बोलनी रहा होता वह बस में बिट जाता है संगु के खिड़की के पास नानी आती है वो उसे बात करना चाती है पर संगु उसे attention ही नहीं देता संगु को बहुत बुरा लग रहा है यह नानी को ऐसे छोड़कर ही अब उसे जाना पड़ रहा है जब बस आगे निकलती है वो पीछे के खिड़के पर संगू आ जाता है नानी को हाथ देता है उसे बाय करता है नानी को बहुत सारे कार्ड्स वो देखर जाता है नानी जब घर आती है तो बहुत कार्ड्स देखती है यह जो कार्ड्स होते है यह पोस्ट कार्ड्स होते है जब भी नानी विमार पड़े तो ये postcard वो send कर सकती है इस पर रोने के हसने के बहुत सारे emotions होते है जब भी नानी को संगु की याद है तो कैसी है इस feelings को जदाने के लिए एक cards वो संगु को भेज सकती है नानी को संगु ने बहुत ही तकलिफ दी थी और मैं पता है कि नानी या दादी का दिल कैसा होता है बहुत ब्यूटिफुल ये movie थी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग यूगी तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और बेल नोटिफेशन आइकोन भी दबा दीजे ये कि सब वीडियो आपको मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये